हाय गाइस तो हम आज कुछ कपड़े निकाले हैं घर में से, जो कि हमारे कुछ छोटे हो गए थे बट नए थे बिल्कुल। ये देखिए, कपड़े बिल्कुल नए हैं। Shirts, jacket, midi, shorts, tops, suit, blazer और ये जीन्स हैं जो बिल्कुल नई है, एक आधी बार पहनी हुई है बट इतनी सारी हो जाती है कि पहनने का नंबर ही नहीं आता है। तो हम ये बर्तन लेते नहीं हैं कि कपड़े देके, बहुत से लोग बर्तन ले लेते हैं तो बर्तन से तो कोई फ़ायदा नहीं है, वो तो मार्केट से ही परचेज कर लेते हैं हम लोग। बट ये जिन ज़रूरत है जिन लोगों को, ज़रूरतमंद लोगों को है तो हम उनको दे देते हैं। तो काफ़ी लोग बड़े अब खुश होकर के पहनते हैं क्योंकि नए कपड़े हैं तो ये फेंके भी नहीं जाते, ऐसे ही फेंक दो आप डस्टबिन में या कहीं फेंक दो तो अच्छा सा नहीं लगता है। तो हमने सोचा कि ये हम थोड़ा सा डोनेट कर देंगे। हमारी एनजीओ भी है तो एनजीओ की तरफ़ से भी हम दे सकते हैं, बट हम वैसे ही दे देते हैं बिना किसी नाम के। तो हम ये दिखा रहे हैं आपको कि बर्तन लेने से अच्छा है हम ज़रूरतमंदों को यूँ ही दे दें ताकि लोग अपने काम में ले सकें। देखिए जैकेट है बिल्कुल नई है, बिल्कुल देखिए बिल्कुल नई जैकेट है, बट साइज़ थोड़ा सा छोटा हो गया है तो ये भी हम दे देते हैं। घर में रखने से अच्छा है कि दे दो और फिर ज़रूरत पड़े तो फिर और ले आएँगे ताकि लोग अच्छे से पहन सकें। ज़्यादा पुरानी करके घिसाई पिटाई करके उनकी अगर देंगे, हम ज़्यादा घिसे हुए कपड़े देंगे तो ना तो वो उनके काम के रहेंगे और वो भी ऐसे ही फेंक देंगे या पोंछा बना लेंगे या जो कुछ भी करेंगे। तो हम ये सारे कपड़े किसी नीडी व्यक्ति को दे देंगे, एक को ना देके कई सालों को दे देंगे ताकि वो उन्हें अच्छे से पहन लें। ये प्रेस करे हुए सारे कपड़े अच्छे से हैं। ये देखिए आप, ब्लेजर भी बिल्कुल नया है। तो आप लोगों के पास भी हों यदि कपड़े तो मेरा तो यही कहना है कि बर्तन तो हम लोग बाजार से भी ले लेंगे, बट किसी ज़रूरतमंद को देंगे तो ज़्यादा अच्छा है, वो इनकी केयर भी करेगा और उसका ठंड से बचाव भी होगा। और गर्मियों के भी कपड़े मैं निकालूंगी, नए नए सूट भी हमारे कुछ दिन पहन के ही फिर पहनने का वो मतलब और इतने सारे होते हैं कि उन तक हाथ नहीं पहुंचता और रखे रह जाते हैं, रखे रखे वो छोटे हो जाते हैं। तो इससे अच्छा टाइमली किसी को दे दो ताकि वो अच्छे से यूज कर सके और कपड़ों को भी अच्छा अच्छा लगे कि हाँ हमें कोई यूज कर रहा है। तो अगर आपको ये सब अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आगे शेयर करें। कमेंट्स करके भी बताएं कि आप लोग बर्तन लेते हो या किसी ज़रूरतमंद को कपड़े दे देते हो। Thank you.